सब्सक्राइब करें और बेल दबाइन ताके कोई खबर रहना जाए कौमों की हिजज़ग हम वे हम आए हम बेंदे हम मेन या it's अमोगी हिस्ज़ग हम देह अमाए हम वेज़ और बेंदे हम वे दियाद कौमों की हिज़द हम वे हम बेंदे हम देह . तब्दीली आज आठ मार्च पूरी दुनिया में इंटरनेशनल विमिन्स डे यानी ओरतों के आलमी दिन के तौर पर मनाया जा रहा है कुछ मुलकों में अभी इस वकत मनाया जा रहा होगा और जैसे पाकिस्तान जैसे मुलक जहां पर दिन गुजर चुका है तो आज ये दिन आठ मार्च दूजार बीस को जब पहुंचता है तो पाकिस्तान के अंदर इस दिन को मनाने के अवाले से कुछ कांट्रोवर्सिस ने जनम लिया वो क्यों जनम लिया उस पर बात करेंगे लेगिन पहले आपको इस दिन के एक मुक्तसर तारीख बताते है उनीस सो आठ में प पर पत्थर बरसाए गए और उनमें से बहुत सी औरतों को गिरफ़तार किया गया उनीस सो नौ में सोशलिस्ट पार्टी ऑफ अमेरिका ने औरतों का दिन मनाने की करारदाद मनजूर की और पहली बार उसी साल यानी उनीस सो नौ में 28 फरवरी को अमरीका भर में आरतों का दिन मनाया जाता रहा उनीस सो ग्यारा में 19 मार्च को पहली बार खवातीन का आलमी दिन मनाया गया फरवरी 1913 में पहली बार रूस में खवातीन ने आरतों का आलमी दिन मनाया उनीस सो सतरा में सोवियत इनकिलाब के बाद इस दिन को रूस में सरकारी सता पर तसलीम करने के बाद इसे कम्यूनिस्ट और सोशिलिस्ट मुमालिक में छुटी के तौर पर मनाया गया 1922 से इस दिन को चीन में कम्यूनिस्टों और 1936 से जो हिस्पान्वी कम्यूनिस्ट थे उनकी जानब से भी मनाया जाने लगा यकुम मक्तूبر 1949 को अमामी जमूरिया चीन के क्याम के बाद रियास्त काउंसल ने 23 दिसम्बर को ऐलान किया कि 8 मार्च यौम खवातीन के तौर पर ना सिर्फ मनाया जाएगा बलके इस दिन सरकारी स्था पर आदी छुटी भी होगी 1975 के बाद अक्वाम मतहिदा की जर्नल असम्बली ने रुकर मुमालिक को मदू किया और 8 मार्च को खवातीन के हुकूक और आलमी अमन के तौर पर मनाया जाने का ऐलान किया उसके बाद से मगर्बी मुमालिक समेट दुनिया भर में इस दिन को एक मकबूल तहवार के तौर पर मनाया जाने लगा पाकिस्तान में भी आज खवातीन के हुकूक के लिए रेलिया निकाली गई और आरत मार्च का इनकात किया गया पाकिस्तान में आरत मार्च का ये सिलसला यानि दिन तो मनाया जा रहा था लेकिन जो आरत मार्च का सिलसला है वो दो हजार अठारा में शुरू हुआ और इस साल ये मुल्क में होने वाला पहला मार्च था और दो हजार बीस में ये तीसरा आरत मार्च है गुजशता बरस औरत मार्च के शुरका की जानिब से बनाये गए चंद बैनर्स, पोस्टर्स और नारे तनाजियात का बाइस बने और औरत मार्च के मुखालफीन जो है उन्होंने इस मार्च के खिलाफ आज यौम हया मनाने का ऐलान किया जिन में जमियत अलमा इसलाम समय दीगर मथभी जमाते और ग्रोफ शामल थे इसके लावा जमात इसलामी जो है उसने तकरीम निस्वा के तौर पर आज के इस दिन को बनाया और अमीर जमाते इसलामी ने जो ऐलान किया याई कोखले नारे तो सब ने लगाए हमदर्दी का इसार सब ने किया मार्च में भी सब निकले लेकिन जो अमली तौर पर कदम उठाने का ऐलान किया वो सिर्फ सिराज Success किया और उन्होंने ये कहा कि आज के दिन मैं ये ऐलान करता हूँ कि जब अगला इलेक्शन आएगा पाकिस्तान में तो मैं अमीर जमात इसलामी सिर्फ उस मर्द को टिकेट दूँगा अपनी पार्टी का जो अपनी बेहन को विरास्त में हक देगा यानि हर साल दिन तो मनाया जा रहा है लेकिन अमली एक्दामाद का एलान और उसके उपर काईम रहना जो है ये है वक्ती जरूरत मेरे साथ जो मौतुमर शिक्सियात मौजूद है सेनेटर साहर कामरान साहिबा ओनरिबल मेंबर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको बात शुक्या इसलामबा स्टूडियो में खलील और रह्मान कमर साहब किसी तारुफ के मौत आच नहीं है पाकिस्तान के नामबर मौतुमर अदीब और ये सारा जो सिलसला जब शुरूबाद से आर्ट-दस तिन पहले औरत मार्च के तनाज़े का तो उसमें खलील और रह्मान कमर साहब का नाम भी कहीं ना कहीं साब ने आगिया अलामा अबतिसाम इलाई जहीर साहब मारूफ रिलिजिस स्कॉलर है हमारे साथ नहौर से घरीदा फारुगी साहबा सीनियर रैंकर परसन है सहाफी है और खुद आज मौजूद भी थी इसलामबाद इस औरत मार्च में आपका बात चुकी और फर्जान अबारी साहबा जो के रुव रहवां थी इस सारे मार्च की सोशल अक्टिविस्ट है वो भी हमारे प्रोग्राम में थी लेकिन जैसी हमने प्रोग्राम शुरू किया वो बैठी और वो उटकर चली गए तो यह ज़रा दिखा भी दें प्रोडूशर साब उनकी खाली कुरसी यानी सा सारा शोर शराबा इन्हों ने शुरू किया और अब चुके इन से कुछ सवालात होने थे कुछ पूछा जाना था तो इन्हों ने वहां पर बैटने की बज़ाए बैटके और उटकर चली गए आप से आगास करता हूँ खलीर रुर्मान कमर साब यह जो मैंने तारीक रखी ह आज औरतों को मिल चुके हुए है तरक्य आफ़ता मुबालिक में तो बहुत ज़्योह じादा होंगे तरक्य पजीर मुबालिक जो पाकिस्तां जैसे है इनूमे भी आज से 100 साल पहले की निसमत बहुत सारे हुक और अरतों को अथसल है लेकिन आज भी पाकिस्तान समये दु अपने हुकूक की जंग लड़ रही हैं तो क्या आपको इसमें कोई अख्तलाफ है कि ये औरत मार्च या तहरीके हुकूक निस्वा जारी रहनी चाहिए ये नहीं असलाम अलेकूम मेरे तमाम पैनलिस्ट को मेरा सलाम और तमाम सुनने और देखने वालों को मेरा सलाम देखिए अमीर अब्बास सहाब जहां तक औरत के हुकूक का तालुक है इस बात से आज तक ना खलील-ुर्मान कमर ने इंकार किया ना मरने तक इंकार करेगा मैं अपने आपको सबसे बड़ा इनके हुकुक का दाई मानता हूँ मेरा इतराज महज और महज इनके जो गलीज और बगत्तहजीब नारे हैं उनके हवाले से था और एक दो ऐसे मामलात भी आये जहां हम इंटर्वियूज में मेरे साथ इनके फैमिनिस्स लड़कियां थी और खातीन थी और हम यहां तक बात करके पहुँच गए कि वाई नाट के जो वज़ा तनाजा है जो तकलीफ देती है हमारे हाँ लोगों को जिसको देखके पढ़के शर्म आती है उन नारों को तबदील कर लिया जाए बात हुक की करनी है या स्लोगन्स की गंदगी और गलाजत की क्या ये टार्गेट है कि हम सड़क पर निकल के हमारी माएं बेहने बेटियां ऐसे घटिया नारों के प्लैकाड उठाएं जिनको देखकर मर्दों के और हमारी खातिन के सर शर्म से जुक जाएं फिर बहुत जरूरी था ये जानना कि ये रिप्रेजट किसको कर रही हैं क्या वो खातिन इनके साथ हैं क्या ये जो बाहर निकली हैं वाकितन इनके हुकुक सलब किये गए हैं ऐसा तो कोई मनजर हमारी नजर में हमारी नजर से नहीं गुजरता जिनके हुकूक सलब किये गए हैं उनके ठीक उसी वक्त हुकूक मर्दों के साथ सलब किये गए हैं क्योंकि हमारे हाँ लॉप प्रिवेल नहीं करता ही कूली लॉप एलीट क्लास को सहूलते देता है कॉल मेरे साथ एक बैठी हुई पैनलिस्ट लॉयर फैमिलिस्ट ने मुझे बताया कि आपको पता नहीं है खलीज साब खातीन के हुकूक कानून में मर्दों के हुकूक से जादा हैं तो जब ये लॉयकुली प्रवेल करेगा तो आटोमेटिकली वो सारे हुकूक जो इनको मिल जाते हैं और वो सारे हुकूक उन मर्दों को भी मिल जाते हैं जिनका हुकूक से कोई वास्टा ही नहीं और जिनके लिए कोई आवाज उठाने के लिए कभी बहार ही zhk निकलता तो मेरा तो मतमाई नजर ये था कैसे वक्त में .जब इंडिया दस बारा लाक की फाज लेकर चड़दोडा है हम पर और जहां वहां कश्मीर में हमारी माँ बेटियों की बेहरूमती की जा रही है जहां बेटों का खुन गलियों में सडकों पर बहरा है जहां मुलक economy instability और political instability का शिकार है ऐसे वक्त में अगर मार्च का होना था तो ये मार्च उनके लिए क्यों नहीं है ये मार्च मिल मिला के उस पिसे हुए तबके के लिए क्यों नहीं है जो लौ परवेल करने के का इंतजार कर रहा है एकुली जिसके हुकोक इनके साथ सलब किये कर लिए गए है ये अकेली औरत मार्ज क्यूं ये समाजी बटवारा क्यूं मेरा सवाल सिर्फ ये था जिस पर इतनी खौफनाक बहश सामने आई कि आज मुझे शखसी तोर पर ऐसे ऐसी बातों से निशाना बनाया जा रहा है प्राग्लम सिर्फ ये था कि इनके पास बदकिसमती से दलील नहीं थी इनके पास बारओड किया हुआ कल्चर का एक नारा है बारओड किये हुए नारे है जो आपकी तारीख आप आपने वो हवाला नहीं दिया जब 1990 में ये नारा आया मेरा जिस मेरी मर्जी का ये प्रो अबार्शन नारा था जिसमें दो चीज़ें और भी शामिल थी कि सेक्स औरगन्स की दुकाने खोलने की इजादत दे दी जाए और प्रोस्टिचूशन को लीगलाइज कर दिया जाए ये ग्राइजुली कहां जान जाए अगर वही ट्वीट्स इनका एजंडा है तो ये बुरी तरह नाकाम कर दी जाएंगी इन्शालला बिल्कु ठीक है एक लीडर तो फिर इनकी अब खोदी प्रोग्राम से क्या कहना चाहिए चली गई है उनको शरीक थी प्रोग्राम में और इनके पास दलील नहीं है अ सेनिटर साहिबा ये गलीज नारे उठा कि इस तरह सड़कों पर फिरती रही है अच्छा लेकिन इस दफ़ा बहुत अच्छे नारे भी सामने आए हैं मैं जरा चाहूँगा कि वो प्लैक आर्ट्स बे दिखाय जाए जो आज के इस औरत मार्च में यह नहीं जो पिछले साल का जो तनाजिया था जो इस मार्च से पहले शुरू हो गया जिस किसम के कुछ बेहुदा नारे जिनका जिकर खलीर उर्मान कमर साब करते लेकिन इस जवा बहुत अच्छे नारे भी आए जैसे यह आप देख रहे हैं लड़कियों की तालीम बनाए मुलक अजीम अब कौन किस पर इखतलाफ करेगा ये कौन इसकी मुखालफत कर सकता है इसी तरह ये एक हुदूर सलीला अलाए वाली वसलूम का फरमान तुम में से बहतरीन मर्द वो है जो आरतों के साथ अच्छा सलूक करें किसी को भी इस नारे पर इतराज नहीं हो सकता इस प्लैकार्ट पर कि हर लड़की के हाथ में कलम और किताब के लिए हम लड़ेंगे मियारी लाजमी और मुफ तालीम के लिए कौन इससे अखतलाफ कर सकता है ये चारो खवातीन ऑनरेबल पीमल एन से शजा फात्मा साहिबा और दुबारा से दिखाएं जी जिसमें हिना परवेस बट साहिबा भी है और शाहिसता परवेस मलक साहिबा भी है जिसमें एक ये प्लैकार्ड भी है कि बेटी खुदा की रहमत और शाहिसता साहिबा ने जो उठा रखा है एक्वालिटी आफ ऑपरचुनिटी कौन इससे अखतलाफ कर सकता है ये आगे है जी दिर इस नो आनर इन किलिंग इस स्टाप चाल्ड अब्यूस तो सैनेटर साहिबा अगर इस किसम के पेगाम आमूज नारे आप लेकर आएं कि जिससे लोगों को मैसेज बजाए और जो थाट प्रोवोकिंग भी हो जो माश्रे में लोगों को सोचने पर मजबूर करें तो किसी को अतराज नहीं होगए बिसमिल्हे रुमानलरहीम आमीर अबास मैंने बड़े तहमूल से बात की सुनी है और मैं अब अब उमीद करती हूँ कि मेरी बात भी मुकमल करीना मुक्र दिया जाएगा मैं नहीं मैं किसी शक्स को अड्रेस नहीं करना चाहती ठीक है बात यह है कि हमें असल जो खामी देखनी होगी कि क्या है हमारे माश्रे की जो सबसे बड़ी खामी है मैं दुबारा इस बात को दराऊंगी कि तालीम है तर्बियत नहीं है हमारे रवाईयों में खराबी है, हमारी सोच में खराबी है हम माश्य को तक्सीम करना चाते हैं और हम यह सोचते हैं जो हम कह रहे हैं वो दरुस्त है और हम अपनी सोच को दूसरे पर मसल्लत करना चाते हैं मैं इस पस से प्रपाइब करने की जरुरत है . हेल्दी डाइलोग . बर्दाष्य के साथ . हमारा मजभ अमन की सबुख है . हमारा मजभ बर्दाष्य का पहstory lait हमारा मजभ चेक हावातीन करें ते उनकी जामिन हम नहीं किसी जगह पे उनको मर्दों से कमतर नहीं देखा और हम इनी मिसालों को लेके आगे चलते हैं देखें किसी के लिबास, किसी की गुफटगू से उसके कंड़क्ट को सर्टिफाई करना हलत है किसी से इखतलाफ आपका हो सकता है मुझे इखतलाफ उस मौलवी से है जिसके पास बच्चा मदरसे में कुरान पढ़ने जाता है और बच्चे का अब्यूस करता है मुझे इतसार उन लोगों से है जो अपने ही बच्चों को फूलों को जैसे बच्चों को रोन देते हैं मुझे जो है जो है जो एतरास उन लोगों के उपर है जो हवातीन को लेंदेन का जरिया समझते हैं त्रेडिंग होती हैं हाँ जी इस्तेसाल के खिलाफ तेगे जब हम बात करते हैं हमारी अंदर इतनी कम बड़दाश्ट है जैसे मैंने जब सेनेट में मतारिफ कराया कानून कम उमरी की शादी पर पाबंदी का के चाइल मेरेज इस्टेंड बिल तो मैंने जिस तरह के रवये देखे बहुत अच्छे पड़े लिखे महसब लोगों में तो मुझे ऐसास हुआ है कि हमारे अंदर कितनी तंग नजरी है और इल्म की कितनी कर्ली में बहुत है इतनी इतनी यानि मैंने बोला कि 18 साल से कम उमर शादी नहीं होनी चाहिए क्योंकि अगर हम बच्चे की फलाव बहबूत देखें तो उसमें चाहिड मोटैलिटी रेट है कम उनकी तालीम है उनके फंडमेंटल राइट है इसमें कोई गलत बात नहीं थी आपको पता है कि जो अपोस कर रहे थे वो कानून क्या लेकर आए कि आठ साल की बच्चे की शादी कर देनी चाहिए अब इस किसम की इस जो इब्यूस होते है यह जो हरेस्मेंट होती है आवाज हर हकुक के लिए है ठीक है अब हर शक्स अपने रंग ढंग के हिसाब से आव आपको दिखाएं इसी तरह से कुछ मुतनाजिया भी है लेकिन हम खुद उनको इस तरह टून डाउं कर रहे हैं क्योंकि पॉजिटिव चीजों की तरफ जाना चाहिए हम नहीं चाहते कि इस तक्सीम को इस दराड को मजीद बढ़ाएं लेकिन फर्क दिखाने के लिए कि अ पर पाकिस्तानी सुसाइटी में बहुत सारे लोगों को इतराज हो सकता है मैं अभी के बासा है मैं बहुत मुटसरान एक वाक्या बताना चाहरी हूँ मैं साथी अरेविया में रही बाइस साल मैं एक सवाल भी कर दो लेकि लबास का तालूक किसी के करदार से नहीं हो झाऊचता आप किसी के लिबास को किसी के करदार पर कुछ स्टेटम blinking देसकता यह को फैसला लेकिन के लबास का तालूक हया से तो है चले जाएं कोई शक्स जो है लूंगी और पगड़ पहना हुए है, तो हम कहेंगे कि वो काबल एहतराम है। वह ही शक्स आके यहां पे पहने तो हम कहेंगे धिहाती जाहिल गवार है। तेके बात यह है कि कहीं हमारी सोच में हमारे अंदर हमारे रवाईयों में घल्ती जरूर है अगर होतीन अपने हकुक की आवाज उठाती है तो हम उसको मुस्बत क्यूं नहीं देखते हैं आपको इखतलाफ हो सकता है जैसे मुझे इखतलाफ हो स्मॉल वी से है जो बच्चों लोग हैं अगर उनको लग रहा है कि औरत मार्च के अंदर कोई फाशी बेहयाई जिस तरह मौनाना फंजोर रह्मान साहब ने भी कह दिया कि इस नारे में फाशी नजर आ रही है मैं आगे दिखाओंगा जो सेनिटर मुझायदूल्ला साहब ने भी कह दिया कि इसमें फाश भी जाए चाहाए वो मॉल वीयों चाहए वो लिबरल हो से कंडेम करना चाहिए लेकिर यहाँ पर बात इस एक्शन्स की नहीं हो रीयक्शन्स के होाले से तो किसी जगा भी हराबी पाई जा सकती है यहाँ दो बात भीघो डाग्मा की नदरीयात की अपरोच की हमें जो ओरत माज के अंदर जो ओरतें शमल होती हैं उनके वडिान परोशिसरा से चल़ाव है जो मुष्टरकाणा नारे हैं उनके अपर किसी को क्या आत्राओ हो सकता है कि वरास्थतो ओरत को मिलनी चाहिए तालेम मिलनी चाहिए उसका हाग्हा किदाब उस तक पहुंचे लेकिन जब इसको इस अंदास के अंदर पोर्टरे किया जाता है को उसके एक हिस्से को आपके जिसम से जोड़ दिया जाता है अपनी मर्दी कासा जोड़ दिया जाता है बच्चों की पैदाईश कासा जोड़ दिया जाता है या वो ये बात करता ही और तालीम नहीं दिलवानी चाहिए या वो ये बात करता ही ओर्वरत को जिंदा दessäगोर का देना चाहिए तो यो बाते हैं जिसको पर कोई भी मौचरे का तबका है तोछ झो उसका कंडेम नहीं करेगा मैं ये बात समझता हूँ कि कोई मॉलवी जो अगर उड़्य क Öर्तों का तरीम असल करना हक नहीं है उर्तों काобрाना इन तो अपकोई हक नहीं है तो उससूरत के अनना अलामा को पर अटाक करना या मॉलवी को पर अटेक करना यह बात बंती है लाँडर अब्यूसक्त ev Yuz के ने distinction आगा एक क्रेलेड करने हिगा साय धिर्याइट कोशि़कि यहार्ने यह बात दुरस्ट में भी हो सकती है ये बात किसी ओर मुकाम के पर भी हो सकती है मॉलवी के पास वा भी काम ते पर भी काम मुझम्मत है किसी ओर रहा कि लिगा यहां यहां तो अपर आटी ने देता, किसी दूसरे के बारे में तबिख नी करता, मौलवी के must तबिख का है, मौलवी के पास चुचे इसलाम की इंटर्पोटेशन का है, मौलवी केे पास चुचे फतłe का है, अगर मौलवी में से कोई इस किसम की कोई घनावनी हरकत करेगा तो फिर उसको आम आदमी से नहीं जुड़ा जा सकता उसको फिर खास नजर से देखना देखा जाएगा बिल्कुर आपकी बाद देखें बाद यह देखें जहां तक आपने बात किया नहीं बॉरैलिटी की तो मैंने पहले ही बात किया गर मौलवी करेगा तो हम उसको डबल कंडैम करेंगे लेकिन मौलवी जो है क्या यह बात का स्टांस लेकर सामने आरा रहे कि चाइल्ड अब्यूस जायद है अगर तो वो यह स्टांस लेका था कि चाइल्ड अब्यूस जाये तो मैं समझता हूं कि ऐसा मौलवी जो है उसको सेग्रीगेट कर देने जाए एक मौाशरे से उसको करारे बाकिये सदा मिलनी चाहिए लेकिन हूमन एक्षन की बनियाद के पर एक पूरी पूरी कम्यूनिटी को जाया है उसको सिग्मा लगा देना ये बात दुरूस नहीं है जहां कोई मौलवी सामने आए हम उसको डिफेंड बिल्कुल नहीं करेंगे रवाया से हमंग नहीं है दीन से हमंग नहीं बिल्कुल ठीक है खलील रॉमान कमर साथ देंगे एक तो ये कि खरीदा फारुकी साहब हमारे साथ थी उन्होंने का कि जी आप से शायद उनका कोई इखतलाफ होगा तो वो आपके साथ आपकी माजूद्गी में बात नहीं कर सकती तो वो लाइन डॉप करके चली गई दूसरा ये कि एक जमाना था कि टैबलोस के जरीए से शायरी के जरीए से ड्रामे के जरीए से फिल्म के जरीए से पेगाम पहुँचाया जाता था लेकिन आज ये मेरा जिसम, मेरी मरजी क्या आज यही नारा बाकी रह गया है खरील साब के इसी के जरीए से पेगाम पहुचाना या इसी के जरीए से हक लेना है ये जो परफॉर्मिंग आर्ड्स थी फनून लतीफा आप भी उसका एक हिस्सा है ये भी तो जरायत है ना हक मागने के लिए पहले तो मैं सैनिटर साहबा को मुखाटिब करके अर्श करूँगा कि मैं अलामा साब को और आपको गवा बना कर कहता हूँ कि उन्होंने जितनी बाते की हैं अल्ला को आजर नाजर जान करके आपकी गवाही में कहता हूँ कि ये सब चीजें तो मैं इमान की तरह मानता हूँ मैं बार बार चीख रहा हूँ कि मेरा तो एतराजी एक था मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि इतने गलीज नारे लेकर कोई आदमी अपनी बेटी को बेहन को बीवी को ऐसे मार्च में भीज सकता है और आप तो मुलक के चलाने वालों में शामिल हैं सैनिटर साहिवा वैसे आप माय हैं बेटी हैं और जब अप हरम की बात करती हैं तो आप मुझसे भी कहीं ज़ादा मौत बर हैं क्योंकि मैं अभी यह सादत हासल नहीं कर सका तो आप मुझे बताईए इखतलाफ कहा है इक्तिलाफ कहीं नहीं है सेनिटर साहिबा ना अलामा साब और आपकी बातों में ना मेरे और आपकी बातों में इश्यू ये है कि खुदा के वास्ते अपनी सफों में उन खादिन को ढूंडिये जो इस तरह के मैसेज करती है कि पाकिस्तान का मतलब क्या फॉजी और मुला इनके परदे के बारे में हिजाब के बारे में इनके ट्वीट्स पढ़िये जिसमें नोंने रिपीटिडली हिजाब को एपीस अफशिट कहा मैं आप से सवाल पूछता हूँ कि कौन सी जगा है जहां हम डिफर कर रहे हैं अपने आपको कोई एजेंडा है सेनिटर साहिबा मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ आप मुल्क चलाने वालों में शामिल है खुदा के वास्ते आप इनसे कोई सवाल पूछा आपने कि आज का दिन वाकई औरतों का मार्च तो हम किसी वक्त भी कर सकते थे या जी करना था तो मैं बार-बार पूछता हूँ ये कश्मीर की बेटियों के लिए क्यों नहीं है ये वहाँ बहते हुए लहू के लिए क्यों नहीं है ये जो दिल्ली में जो शोरश बपाई और मुसल्मानों का बेबहा खून बहाय जा रहा है उनके लिए क्यों नहीं है हम क्या कर रहे हैं खुदा के वास्ते मैं कोई सियासी आदमी तो नहीं हूं मेरे कोई सियासी आदमी तो नहीं है मेरे पास ला की दीवी शोरते मौजूद थी और आप गवाहें इस बात की मुझे तो ऐसे किसी काम में कोई शोरत आसल नहीं करनी थी मैं तो एक मुसल्मान की हैसिय से एक आम पाकिस्तानी की हैसिय से ये बोलने के लिए उठाओं कि लोग मुझे जानते हैं तो मेरी आवाज शायद आपके लिए माकूल होगी और मैं सिर्फ इस बात पर मुतरिज हूँ कि लिल्ला इन गंदे नारों से बच जाईए ये आपको आपकी सोच को रेप्रेजेट करते हैं ये आपके हुकूप की बात नहीं हुआए ये मेरे मुल्ट की तोहीन करते हैं और आपको याद रखिए मैं आपको अर्स करूँ सैनिटर साहिबा पहले तो मैं आपको बता दूँ मैं सबसे बड़ा भुट्टो साहब का फैन रहा हूँ और जब तक बेनदीर भुट्टो साहिबा हयात थी, वो मेरी भी लीडर थी और मुझे कोई इस तरह इस हवाले से चैलेंज करें तो मुझे बड़ा अफसोस होता है मेरा इतराज और मेरा नुकता है उसको अगर आपको नहीं समझ आ रहा एक आप पाकिस्तानी का तो एक दिन आपको पच्चताना होगा समझने की कोशिश कीजिए हमारे मुल्क में पुलिटिकल और एकिनॉमिक इंस्टिबिलिटी मुझत तुर से चल रही है आप एक अटॉमिक पार हो और आपको हमेशा किसी ना किसे फड़े में उलजा के रखा जाएगा आप इस वक्त तमाम तर लोग भले ही आपके सियासे इखतलाफात हो आप मिलकर कोशिश कर रहे हैं कि आप इंटरनाशनल मीडिया की नजरें उस जलालत की तरफ लेकर जाएं जो मुदी ने कश्मीर में पापा कर दिए खलीर साब ये जो आप फर्मारें मैं इसी बारे में मैं कुछ बिखाना चाहूँगा किसी की बात में आपकी बात में बोला लेट मी फिनिश इट आप खुदा के वास्ते ये चाहती क्या है ऐसे खलीस नारों से क्या चाहा जा रहा था कि कोई एक्स्ट्रीमिस्ट दीनी ग्रूप उठे और उसका वो पिल पड़े इनके उपर जगड़ा हो जाए और बात चली जाए इंट्रिनेश्यों मीडिया में और तवज्जु जो है इंट्रिनेश्यों मीडिया की वो कश्मीर के इशू से हट कर ऐसे इशू पर आ जाए लिल्ला मेरी इस से जादा तो कोई खायश नहीं है चलें जिस चौन्स्परिसी की तरफ आप इशारा कर रहे हैं तो मैं उनको सलाब पेश करता हूँ और तो कुझे लिक्रा चाहँगा करके डॉक्टर इस्रार अहमत से बहुत बड़े रिलिजिस स्कॉलर और तिंकर है चुके हुए उन्हों ने इसी तरह की बात आज से कई साल पहले उसका एक इशारा दिया था वो आपके सामें रखते हैं पर सेनेटर साहबा से बात करते हैं उनको पर आके सामना करने का और सवालों के जवाब देने का भी होसला होना चाहिए वाश्रे में तक्सीम करने की अगर आपके अंदर होसला जुरत है और अगर बेहुदा किसम के प्ले कार्ड उठाके और उनके डिफार करने के अगर आपके अंदर जुरत है सडकों पे तो फिर आपके पास लोगों के सामने आके मैस मीडिया पर बैटके भी उसका डिफार करने की जुरत होनी चाहिए ब्रीक के बाद ब्रीक के बाद खुशांदेद बात हो रही है आज आठ मार्च आलमी यौमे खवातीन और पाकिस्तान में जो और अरत मार्च जो जिसको होना नहीं चाहिए था किसी तनाजिया का सबम या तनाजिया के जद में लेकिन वो तनाजिया के जद में आ गया डॉक्टर इसार अहमद साब ने कई साल पहले अब तो उनको इंतकाल हुए भी कई साल हो गया है उन्होंने अपनी जिन्दगी में एक बात कही थी जो आज पाकिस्तान में सच है यह नहीं लेकिन दुनिया में वो काफियत तक उची सच साबित हो चुकी है किया ओरत मार्च के पीछे कोई ऐसा वेस्टे इंट्रस्ट है बजारिन तो हुकूग है जसके ओपर कोई किसे को एतरास दεί लेकिन क्या कोई ऐसा वेस्टे इंट्रस्ट है जो पाकिस्तान में भी कुछ ऐसा करना चाहता है दिखाए ये तो दुनिया में तो सच साबित हो गया है और पाकिस्तान में भी पिछले साल बहुत सारे ऐसे प्लैकार्ट जमने औरत मार्च पे देखे जो इन चीजों का इशारा दे रहे थे देखें मैं फिर दोबारे ये कहूंगी कि आप जो है वो माइनरिटी अप्रोच को अक्सरियत पे हावी ना होने दें आज चो हुआ है मैं बताओं कि वो कब हमारा मजब इचाज़ा देता है कि खावातीन पुर अमन तरीके से अपना एक दिन अब्सर्फ कर रही हो वो कोई ऐसी मायूब बात भी ना कर रही हो और आप उन पे पत्राओं करें थाया मार्च की तरफ से देखें बात यह है कि यह कौन सा टेम्परमेंट है और मैं यह कहूंगी कि जब लौ इंफोर्स्मेंट आपके इदारे डिप्लॉइड है और जब हकूमत पिर जब उसको मालूम है कि एक सोच में तजार चल रहा है तो दोनों को एक चगा परमीशन देनी की ज़रुवत क्यूं पेश आई हमें अपनी कोताईयां तलाश करनी होंगी हमें रास्ते दुरस करने होंगे हमें अपनी सोचों को दुरस करना होगा आज हम जब बात करते हैं मखरबी और मश्रकी रिवायात की देखे हम तो कश्मीर के उपर सालसी भी अमरीका को लेने जाते हैं हम तो अगर अभी बात कर रहे थे कमर साहब कश्मीर के उपर कल में इंटरनाशनल वोमिन डे के मुनास्पत से कश्मीरी खावातीन की हालतिजार पर एक कॉंफरेंसी में उसको प्रिजाइड कर रही थी अगर आज राज राज रहाग साब ने यह एलान किया कि वो किसी ऐसे शख्स को टिकेट नहीं देंगे जो अपने घर की खावातीन को उनकी विरासत का हक ना दे तो मैं कहूंगी कि यह आ गही थी ना अगर यह मार्च ना होता अगर यह आवास ने ना उटती इस तरह तबज् देखें कि जो ग्लोबल जेंडर गाप इंडेक्स है उसे पाकिस्तान 153 मुलकों में से 151 नंबर पर है यानि पाकिस्तान से उपर सिरफ यह यमन और एराक हैं क्यों हमारे ऐसी निजबता कर यह इस्लामी मार्च नहीं है इसलाम ने अगर आवाड औरतों को नहीं देनी होती आवाज तो गुंगा पैदा कर देते हैं अल्ला ताला तेकिन अवहर चीज़ पर कादिर हैं वो हिक्मा समझते हैं कहीं तफरीक नहीं आई इल्म हासिल करने की अब मसला यह कि हम पड़े लिखे जाहिल हैं हम ने अपनी सोचों को महदूत किया और हम चीज़ों को वैसे हम जहन में बनते हैं मैं आपको मैं आपको फिर दुबारा भी मिसाल दूँगी जह हम अवाई की नीचे से जीन्स तलाश करते हैं या हम यह कहते हैं कि जो यह हमने काइद आजम बानी है पाकिस्तान जिन्हों ने यह कहा कि वो काम उस वक तक तरकी नहीं कर सकती जिसकी खवात हैं उनमें से एक स्लोगन जो आपको पसंद नहीं आया उसको आपने क्यूं चुना और आप यह डिसाइड खवातिन को क्यूं नहीं करने देते हैं कि बाकी मिजॉरिटी पाकिस्तान की खवातिन वो अपने कल्चर अपनी तहजीब की अकास ही करती है वो किस कर रिजिन करती देखेंगे जो एक गलत नारा है इन्होंने क्यूं चुना लेकिन जिन्होंने वो नारा बना है उनको भी तो हमें कहना चाहिए कि आप भी इसी नारे को लेकर आगर बढ़ रहे हैं हमें नफरत अंगेज रवहियों की जरुरत नहीं है आज हम हर चीज़ को इंटरनेशनल कॉंस्पिरेसी से नहीं जोड़ सकते हम अपने आप ये देखें कि रोज आना कितने वाकियात आप अखबार उठाएं मुझे कोई एक दिन का अखबार बता दें जिसके अंदर किसी मतनाजा है और उसके बाद हम हम दूसरों के लिए रेड लाइन जो है वो ड्रॉ करते हैं आप यकीन करें मैंने सारी जो है ना अपनी जिन्दगी के बेच्टर हिस्सा बीस पाइस साल कम नहीं होते हैं मैंने सौदी अरेबिया में गुजारा और मैं मुझे अपनी किसी आग अगर कोई सही तरह से बढ़ना चाहा है बास अलाइये तो तो को रुकावट नहीं किसी खातून के लिए हमारी तरबियत की कमी हमारी सोच हमारे अंदर की जहालत है जो के अपनी मर्दी से हम एक मुतबर शक्स को अगर शेहर में रुंगी पहने में देखते हैं तो हम उसको जाहल तस्वर करते हैं तो यह हमें अपनी सोच को भी बदलने की जो होगी मुझे जो देखे का केड़ा है यह कंसरवेटिव अपरोट है अच्छा मुझे जो देखे का के लिए नहीं प्रोकर्स पर्टी इस पे प्लिटिकल पार्टी पे भी हमें डिवाइड नजर आया है पीबल्स पार्टी इसकी हमायत कर रही है तरीक इनसाफ और पीमलैन ने इसकी किसी हद तक ढखे चुपे लफजों में ताइद नहीं की या मुझालफत की है मुझाला खान साब ने इस औरत मार्च के बारे में एक लंबा उन्होंने खिताब किया है साइनक में घड़ाओ के कुछ अलफाज जरा सुनवाते हैं उन्होंने और अरत मार्च के बारे में क्या का मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि हम किस दिल से मर्च के खिलाफ बात करते हैं मैं मर्च के खिलाफ इसलिए कह रहा हूँ कि ये मेरे नजदी के एक सोचे समझे मनसूबे के तहद बूरी दुनिया में ये बात हो रही है और इसके पीछे वेस्टेड इंट्रेस्ट हैं और मॉनिटरी बेनिफिट्स हुए हैं और हमारे मुल्क में खास वारस हैं अगर किसी औरत में किसी मर्द के खिलाफ बात करनी है जरूर करे उसको पूरा हासल है उसक किसी मार्च के इसके उसके खिलाफ नहीं हूँ लेकिन मर्द के खिलाफ बात करने से पहले औरत को अपने बाप के खिलाफ बात करनी चाहिए अपने शोर के खिलाफ बात करनी चाहिए अपने बाई के खिलाफ बात करे अपने दामाद के खिलाफ बात करे फिर का है मर्द कौन सा मर्द है इस बात की अजाज़त दे सकता है अपनी माँ को कह सकता है या वो जाकर रोट में ये कर सकती है बात किसी की बहन कर सकती है किसी की बेटी कर सकती है नहीं कर सकती ये जो लोग कर रहे हैं ज़र इसको इन्वेस्टिगेट करके करें जजबती ना हो कि इनके पीछे कौन सी ताक्ते हैं हमारे मुलक में बलके पूरी दुनिया में राइट जी, अलामा साथ, सेनेटर मुशायद उल्ला खान साथ, इनको भी इसमें को बू महसूस हो रही है कि शायद कोई साज़िश है इस सारे मार्च में ये इस मूवमेंट में आज़ाए में बादे होते हैं आपके स्लोगन्स के साथ मैं सिर्फ एक बाद सिर्फ तारी ही हकाई को बादे करने के लिगना जाता हूँ कि हलील रूमा कमर साथ की जिस ओरत के साथ मूड बीर हुई थी मैं बगएर नाम इंडिकेट किये करता हूँ कुछ अरसा कबल एक टेलिवियन प्रोग्राम में बकाया तोर पर गेज राइड के उपर LGBT के उपर लेजबियन राइड के उपर बकाया तोर पर शीज को इंडोस किया था तो इसका मतलब है कोई ला कोई अजंडा है ना भी देखे हमारे मौाशरे के अंदर हैं इस किसम की बातों को जागर करने का मकसद किया है यह हमारे मौाशरे निकाह को अंडरमाइन करने का मकसद किया है यह हमारे मौाशरे के मेरा जिसम मेरी मर्दी का नारा लगाने का मकसद किया है बाकी मैं यह बास जरूर कहना जाता हूँ कि जहाँ पर भी मौाशरी की तथियर के लिए कोई कदम उठाए जाते हैं वहाँ पर भी हम ये बात देखते हैं मौाशरा दो सेग्मेंट में डिवाइड नदर आता है अब यहाँ पर सेंडर साहबा ने ये बात तो किया कि चाइल्ड डिव्यूस को रोकना चाहिए लेकिन इनकी अपनी पार्टी ने जिसको वो बिल पेश हो रहा है उसको इंडोर्स नहीं किया तो कहने का मकसद है कहीं न कहीं हमारे अंदर भी ऐसी बाते मुझूद है जिनकी इसलाह की दुरुवत है मैं ये बात समझता हूँ कि हम किताब और सुनत हमारे लिए रहनुमा है आईने पाकिस्तान हमारे लिए रहनुमा है हल्दी डायलॉग जरूर आँ चाहिए और जहां पे कंसंसिस मुझूद है औरत और मर्द के जिन राइड्स के पर मैं समझता हूँ वो रैर्ड्स के उनकों मिलने चाहीए औरतों को भी मिलने चाहीए अब उसके अनदर उसकंदर उनका नका आपके एक आपैसं कन्फरेंटेशन प्यादा करने क fax करना ये किसी बी है तो बाह से कोई हालदी चीज़ नहीं है एक मर्द का रोला बाप भी होता है, बेटा भी होता है, बाई भी होता है, शोहर भी होता है, इस तरह एक औरज जो है, वो बेहन भी होती है, बेटी भी होती है, इस तरह माँ भी होती है, इस तरह उसके दीगर रूप भी होते है, तो मौशरे के अंदर वो चीदें जो है, वो मुला कि politicians क्यों वाद ना उठाएं, मैं ये बास समझता हूँ, अगर आपने अपनी एक अधार को बचाना है, अपनी तहजीब को बचाना है, तो आपको उसके मुकाबले के पर एक पैरलल निर्टिव देना पड़ेगा, और कोई अगर देता है, तो मैं ये बास समझता हूँ जिससरा वो निर्टिव को देने वारी लोग अगर अपने निर्टिव को देने में अजाद हैं, तो काउंटर निर्टिव को सुनने का भी हमें होस्ला होना चाहिए, और इस बात को हमें इस मसले के अंदर किसी किसम क्यों जाना, यह जिए मैं समझता हूँ कि इस बात को एक अप्रोच खुली करने जाए अपनी और उसके बद तनकीज सुनने का भी हमारे नजगबा मुजूदा ना शाहिए एक ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बाद जरा खलीरुर्मान सामने रखते हैं एक थेटर प्ले सुहिल अहमद साब पाकिस्तान के बड़े मारूफ एक्टर है उनका और ये खातून का मुकालमा है पाकिस्तानी माशरे के बारे में और मगरबी माशरे के बारे मैं यानि के जो फनूने लतीफा हैं उनके जरीए से माश्री की इसला हो सकती है उस रास्ते को छोड़के सड़कों पर बैस या सड़कों पर किसी तनाज़े के रास्ते पर क्यों जा रहा है माश्रा ब्रिक के बाइए ब्रिक के बाइए बाइए इस औरत मार्च की जो बहस है इसमें ये बहस भी शुरू हो गई कि पाकिस्तानी माश्रे में और मगर्बी माश्रे में क्या फर्क है और क्या मगर्बी तहजीब को पाकिस्तानी माश्रे के उपर कई थोपने की कोशिश तो नहीं की जा रही तो एक बहुत पुराना थेटर प्ले है सुहिल अहमत साब का उसमें इसी किसम का एक मुकालमा हुआ है जरा दिखाए जी खलील साब ये मुकालमा भी पिछले दस दिन से पाकिस्तान में था कि मश्रकी माश्रा ज्यादा बेतर है और बेतर है और अरत के लिए मैं हरान होता हूँ के हमारे हां सबसे हमें बार बार ये सैनीटर साहब आ एक बात पर अड़ी हुई है कि हमें आ गही चाहिए अरे भाया आपका प्रॉब्लम तो ये है कि आ गही कहीं आपके हाह नहीं है आपका माशिरा बड़ रिठ है अपनी नॉम्ज के साथ इसने सेंसिरी इसमें ये माशिरा डिवलप हुआ है इसमें सेंसिरी की त bestimmड़ोया है लोगों की इसमें रिलिजिज एलेमेंट्स हैं हमारी सिकाफत है हमारी नॉम्ज हैं उससे गुंद कर बनाया यह माश्रा जिसको कई से तोड़ने की और बर्बाद की जाने की कोशिच की जा रही है मत भूलिए अभी डॉक्तर असरार साथ की बात जो कहीं 30-32 साल पुरानी होगी मैं आपसे हेरािन का प्रॉब्लम क्या है कि यह तमाम बातें वही किये जा रही है जो उनकी हैं मतलब हम उनकी बात मन लोए 20 अबात हैं की आपको इतना तो ख्याल करना चाहिए कि आपने जो बे महार बाते की मैंने बड़े गौर से प्यार से सुनी है और हसी एगामात यही अरकत उन्होंने की थी यह तरही का नहीं है एक पड़ी लिखी औरत का कि मर्द बात करा और वो बीच में खिल खिलाए तो मैं अर्ज कर रहा था अमीर अब्बास साहब स्था जोन ऑलक्रा है प्राब्ल्म यह एक के त्टूंसना है हमारे उपर कि जिनको अपर आरू जो उनके नारे हैं उनको एकषट कर दीजिए आप ग्रकाव ले था की मिरा जिस मेरी मर्जी आप यह भी मान दीजिए कि खाना गरम कर दूँगी बिस्तर खुद गरम कर लो ये देखो मैं सही से बैठ की और वो जो सही से बैठने का पोस्चर है वो आपने देखा आप ये भी मालने कि I am divorced I am happy हमें इनको डिवेट के साथ मिलना होगा और इनको समझाना होगा इनके हां टके की आगे ही नहीं है ये एक मरद ने अगर इनके सामने बियान कर दिया कि उसके अहराम के नीचे जीन नदरा अई तो एक मरद है, वो सारे मरद नहीं है आप उस एक मरद की बेवकुफ़ी की वज़ा से सारे मरदों पर लेबल नहीं लगा सकती, एक मौलबीने अगर बद्फिली किया है किसी मदरसे में तो उस पर आप सारे मौलमियों को गाली नहीं दे सकती हम सारे मर्द उस मर्द को भी जिसने एहराम के नीचे जीन्स देखी और जिसने मदरसे में बदफिली की है हम लानत भीचते हैं उसके उपर सेनेटर साहिबा ये साल तो गुजर गया 2018 में जो मार्च शुरूआ था अगले साल उसका चौथा मार्च होगा पाकिस्तान में औरत मार्च क्या इस साल से कुछ सीखा है हमारी खवातीन ने मैं उनकी बात करो जिन्हों ने इसको थोड़ा कांट्रवर्शल बना दिया और वो मर्द भी के जिन्हों ने शायद बेजा अगर इस पर कुछ तनकीद की रहो दोनों तरफ से कुछ सीखा है कि हम अगले साल इसको मजीद औरतों के लिए और उनके हुकूक के लिए फायदा मन बना सके देखें बात ये के कंट्रवर्सी हमारी सोचों में तो इसकी मैं शादी कर दूँगा ये किस कल्चर का हिस्सा है जो हमने अडॉप किया है इसको भी तो दुर्स करने की जरूरा है ये एक गुलामाना जहें की पैदावार है और हम खाइफ हैं देखें किसी भी नारे से अगर आपका बिलीफ नहीं है आप बषते हैं आप ये झाहति देया झालोड निद्ट हो सकती है वह मलाला यूसफ जही हो सकती है वह नहीं खुर्ट की सीदिगार्ट हो सकती है कि तो जुर्णा करते हैं अन किस्तिगां कर्षा कि या है एपने मॉकिफ युद Zumilkal confirms चाई। और सेनेटर साहब अपने वाकिफ पे काइम है तो अब सालसी आप भी करवा दें कि ये को बैंद बैंद रास्ता क्या निकाला जा सकता है दिमागों से क्रोना वाइरस निकाले देखें ये बात बिल्कुल करुणा वायरस आप के अंदर आ हैं पीपिए वो निकाले की कोशिश कर रहे हैं अधरत रसूल ने क्या कर दी है और उन रुआयात को जो हमने कश़वियों के लिगते हैं हम ये बात समयते हैं कि अन मामलात के अंदर इनसान अगर अपनी सुट सरी करेगा या बगावत करेगा या अपनी मर्जी को को मसलत करने की कोशी करेगा तो मैं ये बात समझता हूं इसान को कभी फला नहीं मिल सकती औरत की तालीम का मसला क्या इसलाम ने हल नी किया क्या औरत की वरास्त का मसला इसलाम ने हल नी किया क्या उसकी तालीम का मसला इसलाम ने हाल नी किया क्या और जब जिन्दा दर्गोर की जाती है उसकी जिन्दगी की हिफादत का मसला इसलाम ने हाल नी किया जब यह सारे के सारे मामला जिस्याम ने हाल करनी है तो हमें वो कों सा अ beleza जो मगरभ से देरामत करने की धरूट है हम उन बातों के बादों के बीज़ जो क्युं चलना चाटे हैं जिन जनका तालूग ना हमारी तहजीप के साथ ना تمدن کے ساتھ ہے نہ مذب کے ساتھ ہے نہ روایات کے ساتھ ہے بات تو صرف اتنی ہے جب کوئی ایسی بات کرے گا جو حلاف دین ہوگی یا حلاف شریعت ہوگی یا حلاف تہذیب ہوگی یا ہمارے قومی مفاعلات کے حلاف ہوگی تو اللہ مصابی یا اس کا جواب نہ دینا آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ یہ سارے مسئلے اسلام نے حل بھی کر دیئے اس پہ کسی کو اختلاف نہیں ہے کہ اسلام ان مسئلوں پر خاموش ہے اختلاف یہ ہے کہ اسلام نے مسئلے حل کر دیئے آج کا مسلمان وہ حق نہیں دے رہا عورت کا شکوہ یہ ہے کہ مجھے میرا حق نہیں مل رہا جو اسلام نے کہا تھا کہ یہ عورت کا حق ہے آج کی عورت یہ نہیں کہہ رہی کہ اسلام نے مجھے حق نہیں دیا وہ کہہ رہی اسلام نے دیا تھا میں یہ بات آپ کے ساتھ اوپن کہتا ہوں دیکھیں درہا سنیں بات میں کہتا ہوں آپ کو اگر عورت براست کے لیے نکلتی ہے علماء اس کے ساتھ ہیں اگر عورت جو اپنی اس معاملت کے لیے نکلتی ہے کہ اس کے تعلیم کا حق دیا جائے ہم ان کا ساتھ ہیں اگر عورت اس بات کے لیے نکلتی ہے کہ اس کو زندہ درگور کیا جارے قرآن سے شادی کی جاری ہے ہم اس کا ساتھ ہیں لیکن عورت یہ بات چاہتی ہے کہ میرا جسم میری مرضی یا میں ابورشن کروانا چاہتی ہوں یا میں بچہ دانی کو اپنے لیے بہت بہت سمجھتی ہوں تو میں یہ بات سمجھتا ہوں یہ باتیں کسی بھی طور پر ہمارا علماء تو بڑی دور کی بات ہے ایک عام مسلمان بھی قبول نہیں کرے گا رائٹ بات میرا خیال اسی پنچنگ لائن پر میں ختم کرتا ہوں I think میں یہ کہوں گی کہ میں نے کوشش کی کہ پرووک نہ ہوں اختلاف جو ہے وہ بحث کا حصہ ہوتا ہے اور اختلاف سے ہی ہم سیکھتے ہیں تو میں کہوں گی کہ اسلام کی اوپر آپ نے عمل کرنا ہے تو سب سے پہلے اپنے رویے مضبط کریں تحمل لے کر آئے دو منٹ کی ریٹنگ کے لیے ہم کسی بھی جگہ temperament lose کر سکتے ہیں مگر اس سے مسائل حل نہیں ہوں گے مزید problematic ہوگی مزید problem پیدا نہیں کرنا چاہیے پروگرام کے اندر بھی یہ ختم کرنا چاہیے جو پنچنگ لائن جو علامہ صاحب نے فرمایا کہ جو common points ہیں جو مشترکہ نقاط ہیں جن پہ کسی فریق کو بھی اعتراض دیں گے چاہے وہ عورت مارچ والے ہیں چاہے وہ دوسرے لوگ ہیں تو اس کے اوپر بیٹھ کے بات کو آگے بڑھانا چاہیے نہ کہ جو اختلافی نقاط ہیں ان کو مزید ان کے شولوں کو بھڑکایا جائے آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے بہت شکریہ تمام میں آنوں سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہنا جائے